Hello and welcome to my channel. आज हम लोग बिहार वन रिपोर्ट 2021 के बारे में डिस्कस करेंगे। इसमें जितने भी मोस्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट्स है उसको मैंने नोट डाउन किया है, जो अपकमिंग एग्जाम के लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, जैसे बीपीएससी, सीडीपीओ या बिहार दरोगा मेंस के लिए इंपॉर्टेंट होगा। तो चलिए हम लोग इसको डिस्कस कर लेते हैं। पहले हम लोग डिस्कस करते हैं कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट्स के बारे में, ठीक है, जो बिहार में किस तरह के वन पाए जाते हैं, कहाँ पे अर्धपर्णपाती वन पाया जाता है, कहाँ पे सूक्ष्म पर्णपाती वन पाया जाता है, उसके बारे में डिस्कस कर लेते हैं, ठीक है। तो सबसे पहले हम लोग देख लेते हैं इंपॉर्टेंट फैक्ट्स, ठीक है। बिहार का कुल क्षेत्रफल चौरानवे हजार एक सौ तिरसठ स्क्वायर किलोमीटर है। जितना भी वन है बिहार में, वन हो या वृक्षावरण हो, सब इसी क्षेत्रफल के अंदर में होगा, ठीक है। यानी बिहार में क्षेत्रफल कितना है बिहार का, चौरानवे हजार एक सौ तिरसठ स्क्वायर किलोमीटर, ठीक है। भारतीय वन सर्वेक्षण यानी एफ एस आई मतलब फॉरेस्ट सर्वे ऑफ इंडिया, ठीक है, इसकी जो स्थापना हुई थी उन्नीस सौ इक्यासी में देहरादून में किया गया था, ठीक है। इसी के द्वारा रिपोर्ट तैयार किया जाता है, डाटा कलेक्शन किया जाता है, उसके बाद रिलीज किया जाता है यूनियन मिनिस्टर के द्वारा, ठीक है। और हर दो साल में ये रिपोर्ट जारी किया जाता है। प्रथम बार जो रिपोर्ट जारी किया गया था उन्नीस सौ सत्तासी ईस्वी में जारी किया गया था। इस बार जो रिपोर्ट जारी किया गया है 2021 का I S F R, ठीक है, यानी Indian state of forest report, ठीक है, 2021, ये सत्रहवीं रिपोर्ट है। यानी सबसे पहले जो रिपोर्ट आई वो उन्नीस सौ सत्तासी में, उसके बाद इस बार 2021 का रिपोर्ट सत्रहवीं रिपोर्ट है, ठीक है। नेक्स्ट हम लोग डिस्कस करेंगे बिहार के वनों को दो भागों में बांटा गया है वर्षा की मात्रा के आधार पर। वर्षा के अनुसार दो भागों में वन को बांटा गया है बिहार के, ठीक है। पहला हम लोग देख लेते हैं, पहला है अर्ध पर्णपाती वन यानी वेट डेसिडियस फॉरेस्ट, ठीक है। ये कहाँ पे पाया जाता है वो भी डिस्कस कर लेंगे हम लोग। जैसे वर्षा, वर्षा अगर 120 सेंटीमीटर, कहीं 110 दिया जाता है, अगर इससे अधिक वर्षा होती है तो उस क्षेत्र में अर्धपर्णपाती वन पाया जाएगा, वेट डेसिडियस फॉरेस्ट पाया जाएगा, ठीक है। सेकंड है सूक्ष्म पर्णपाती वन, ठीक है, ड्राई डेसिडियस फॉरेस्ट। ये जहाँ पे 100 सेंटीमीटर से कम वर्षा होती है उस क्षेत्र में सूक्ष्म पर्णपाती वन पाया जाता है, ठीक है। तो ये जो सूक्ष्म पर्णपाती वन है वो बिहार के साउथ में पाया जाएगा आपको। और अर्धपर्णपाती वन की अगर बात करेंगे हम लोग वेट डेसिडियस फॉरेस्ट, तो बिहार के नॉर्थ में पाया जाएगा, ठीक है, जैसे वेस्ट चंपारण वगैरह के करीब में पाया जाएगा। उसके बाद हम लोग डिस्कस कर लेते हैं बिहार के वनों के संरक्षण के लिए तीन भागों में बांटा गया है। यानी बिहार का जो वन है, ठीक है, इसको तीन भागों में बांटा गया है इसके संरक्षण के लिए, सुरक्षा के लिए, ठीक है। तो पहला को हम लोग डिस्कस कर लेते हैं, मैंने शॉर्ट में डेफिनेशन लिखा है, ठीक है। सुरक्षित वन, रिजर्व फॉरेस्ट।
पशुओं को चराने, लकड़ी काटने की अनुमति नहीं है, यानी इसमें पशुओं को चराने या लकड़ी काटने या लकड़ी जमा करने की अनुमति नहीं दी जाती है। ये सरकार के संरक्षण में रहता है। इस प्रकार के वन को हम लोग रिजर्व फॉरेस्ट कहते हैं या सुरक्षित वन कहते हैं। अब नेक्स्ट देख लेते हैं आरक्षित वन यानी प्रोटेक्टेड फॉरेस्ट की अगर बात करें, पशुओं को चराने, लकड़ी काटने या जमा करने की अनुमति सरकार देती है। यानी अगर आपको अनुमति लेना है कि पशु चराना है या लकड़ी काटना है, जमा करना है, तो उसके लिए सरकार आपको अनुमति देती है सीमित मात्रा में, ठीक है। इस प्रकार के वन को हम लोग क्या कहते हैं, प्रोटेक्टेड वन कहते हैं, ठीक है, प्रोटेक्टेड फॉरेस्ट कहते हैं। नेक्स्ट है अवर्गीकृत वन यानी अनक्लासिफाइड फॉरेस्ट की अगर बात करें तो इसमें कोई प्रतिबंध नहीं है, यानी पशु चराने, लकड़ी काटने या जमा करने की कोई प्रतिबंध इसमें नहीं रहता है, पर गवर्नमेंट शुल्क लेती है, टैक्स लेती है, ठीक है। हम लोगों ने जो डिस्कस किया था कि बिहार में दो प्रकार के वन है, अर्ध पर्णपाती वन और सूक्ष्म पर्णपाती वन। तो वो पर्णपाती वन या पतझड़ वन, पर्णपाती वन को ही पतझड़ वन कहा जाता है। उसी के दो प्रकार होते हैं, अर्ध पर्णपाती वन और सूक्ष्म पर्णपाती वन, ठीक है। यानी जो पर्णपाती वन होते हैं या पतझड़ वन होते हैं, या ये क्या करते हैं, साल भर में इसका जब साइकिल पूरा हो जाता है तो ये पत्ते को फॉल डाउन कर देता है, एक साल में पत्ते गिरा देता है। तो इस प्रकार के हम लोग वन को पतझड़ वन कहते हैं या पर्णपाती वन कहते हैं। बिहार में सदाबहार वन नहीं पाया जाता है, एवरग्रीन फॉरेस्ट नहीं पाया जाता है, ठीक है। अब हम लोग डिस्कस करेंगे बिहार में वन एवं वृक्षावरण, यानी 2021 रिपोर्ट के अनुसार बिहार में कितना वन है, वृक्षावरण है, उसके बारे में हम लोग डिस्कस कर लेते हैं, और किस जिले में अधिक है, किस जिले में कम है, उसको भी हम लोग डिस्कस कर लेंगे, ताकि जो अपकमिंग एग्जाम है उसके लिए आपको जो है बेनिफिट हो सके, ठीक है। तो पहला हम लोग देख लेते हैं वनावरण, ठीक है। 7381 स्क्वायर किलोमीटर क्षेत्रफल पर बिहार में वन है। मैंने जैसे कहा था चौरानवे हज़ार एक सौ तिरसठ स्क्वायर किलोमीटर जो बिहार का भौगोलिक क्षेत्र है उसमें इतना क्षेत्र पर आपको क्या है, वन है, यानी 7.84% पर आपका वन है। यानी इस बार वृद्धि कितनी हुई है, 75 स्क्वायर किलोमीटर की वृद्धि हुई है। वृक्षावरण की अगर बात करें 2341 स्क्वायर किलोमीटर पर क्या है आपका वृक्षावरण है, ठीक है। अगर परसेंटेज में देखें तो 2.48% पर है, इसमें भी वृद्धि हुई है, यानी 338 स्क्वायर किलोमीटर पर वृद्धि हुई है, ठीक है। और टोटल की अगर बात करें तो 9722 स्क्वायर किलोमीटर क्षेत्रफल पर वनावरण और वृक्षावरण है, दोनों मिला के, ठीक है।
10.32% पर वृक्षावरण और वनावरण है, ठीक है। और इसमें वृद्धि, दोनों में वृद्धि जो हुआ है वो हुआ है 413 स्क्वायर किलोमीटर पर, ठीक है। ध्यान दीजिएगा, अगर वनावरण पूछा जाएगा तो 7.84% आप मार्क कीजिएगा, अगर वृक्षावरण पूछा जाएगा तो 2.48% पर, अगर दोनों मिला के पूछा जाएगा तो 10.32% पर आप टिक करेंगे, ठीक है। अब हम लोग देख लेते हैं सर्वाधिक वनावरण वाले जिले, ठीक है, सबसे ज़्यादा वन किस जिले में पाया जाता है, तो वो पाया जाता है कैमूर में, ठीक है, यानी लगभग एक हज़ार इक्यावन पॉइंट पचास स्क्वायर किलोमीटर पर क्या पाया जाता है, वन पाया जाता है। यानी कैमूर का जितना क्षेत्रफल है उसका उस क्षेत्रफल का इकतीस पॉइंट फाइव सिक्स परसेंट पर आपको वन पाया जाता है, ठीक है। उसके बाद नेक्स्ट क्या है, पश्चिम चंपारण पर वन पाया जाता है और थर्ड पोजीशन पर है रोहतास, ठीक है। उसके बाद हम लोग डिस्कस कर लेते हैं सबसे कम वनावरण वाले जिले, यानी सबसे कम वन कहाँ पाया जाता है। यहाँ वृक्षा वृक्षावरण की बात नहीं कर रहे हैं, वन की बात कर रहे हैं, ठीक है। तो सबसे कम की अगर बात करें तो शेखपुरा में पाया जाता है 0.17% और दूसरा अरवल और तीसरा जहानाबाद, ठीक है। नेक्स्ट हम लोग डिस्कस कर लेते हैं प्रतिशत में सर्वाधिक वनावरण वाले जिले, यानी प्रतिशत के आधार पर सबसे ज़्यादा वन कहाँ पाया जाता है, तो कैमूर में पाया जाता है 31.56%। उसके बाद जमुई में पाया जाता है, फिर नवादा में पाया जाता है, ठीक है। नेक्स्ट है प्रतिशत में सबसे कम वनावरण वाले जिले, जिसमें सबसे कम पाया जाता है प्रतिशत के आधार पर, वो है शेखपुरा, उसके बाद बक्सर, तीसरा पोजीशन पर है सिवान, ठीक है। नेक्स्ट मैंने यहाँ पे नोट डाउन किया है सर्वाधिक वृद्धि करने वाले जिले, यानी बिहार में जितने जिले हैं उसमें सबसे ज़्यादा वृद्धि यानी वन वृद्धि कहाँ हुआ है उसके बारे में डिस्कस करते हैं। तो सबसे ज़्यादा वन में जो वृद्धि हुई है वो बांका में, उसके बाद जमुई, उसके बाद गया में हुआ है थर्ड पोजीशन पर। नेक्स्ट है सर्वाधिक कम करने वाले जिले, यानी जिसमें वन कम हो गया है, सबसे ज़्यादा कम हुआ है वो हुआ है कैमूर में, और सेकंड है सुपौल में, और थर्ड रोहतास में। नेक्स्ट हम लोग डिस्कस कर लेते हैं जो बिहार के वन है उसको तीन कैटेगरी में डिवाइड किया गया है, ठीक है। बहुत घने वन यानी वेरी डेंस फॉरेस्ट, ठीक है, ये पाया जाता है 333 स्क्वायर किलोमीटर पर। मध्य रूप से घने वन, ठीक है, ये पाया जाता है बत्तीस सौ छियासी स्क्वायर किलोमीटर पर। और थर्ड है खुला वन, ओपन फॉरेस्ट जो पाया जाता है वो पाया जाता है सैंतीस सौ बासठ स्क्वायर किलोमीटर पर, यानी टोटल वन हो गया आपका सात हज़ार तीन सौ इक्यासी स्क्वायर किलोमीटर पर आपका बिहार में वन हुआ, ठीक है। तो यहाँ पे मैंने लिखा बहुत इंपॉर्टेंट है, एक बार बीपीएससी में पूछा गया था कि बहुत घने वन कहाँ पाया जाता है बिहार में, तो ठीक है, तो बहुत घने वन बिहार में पश्चिम चंपारण में पाया जाता है और मध्यम रूप से घने वन भी पश्चिम चंपारण में पाया जाता है। और खुला वन की अगर बात करें तो सबसे अधिक कहाँ पे पाया जाता है, कैमूर में पाया जाता है, ठीक है। तो आज हम लोगों ने बिहार के जो वन रिपोर्ट है उसके बारे में डिस्कस करते हैं। ये रिपोर्ट, ठीक है, भारतीय वन स्थिति रिपोर्ट 2021 के आधार पर है, ठीक है। इसी के द्वारा जितने भी बिहार में जिले हैं उसके वन को इसमें दर्शाया गया है, ठीक है। उसी के अनुसार हम लोगों ने आज डिस्कस कर लिया है, ठीक है। तो आज के लिए बस इतना ही। Thanks for watching.